हेलो बच्चों, आप सभी का पुनः हमारे चैनल ideal Dev Classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए ओलम्पियाड परीक्षा के महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्न लेके आए हैं, जो सत्र 2023-24 के लिए और किस स्तर के लिए है, ये माध्यमिक स्तर के बच्चों के लिए है। और विषय क्या लेके आए हैं आपके लिए, विषय विज्ञान है और ये कक्षा छः से आठ के बच्चों के लिए है। तो चलिए देखते हैं ओलम्पियाड प्रश्न बैंक 2023-24 माध्यमिक स्तर विषय विज्ञान कक्षा छः से आठ। ये आपका उस किस सत्र के लिए तो आपको बताई दी हमने, सत्र 2023-24 और इस पुस्तक को मध्य प्रदेश राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल द्वारा बनाया गया है। आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से प्रश्न क्रमांक 201 से प्रश्न बताएंगे, जो हमने 50-50 प्रश्न की सीरीज बनाए हैं। हमने इसके पहले की वीडियो में भाग 1, भाग 2, भाग 3 और भाग 4 बता चुके हैं। ये आपका भाग 5 है। भाग 5 में 201 प्रश्न से स्टार्ट कर रहे हैं। इसका प्रश्न क्या है, देखिए, पेट्रोल डीजल का भंडार है। प्रश्न क्या है आपका, पेट्रोल डीजल का भंडार है। ए नंबर सीमित, बी नंबर असीमित, सी नंबर कम और डी नंबर अधिक। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ए नंबर सीमित। पेट्रोल डीजल का भंडार कैसा होता है, सीमित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 202, चांगपा भेड़ बकरियों को रखने की जगह को किस नाम से बुलाते हैं? प्रश्न क्या है आपका, चांगपा भेड़ बकरियों को रखने की जगह को किस नाम से बुलाते हैं? ए नंबर लेखा, बी नंबर एबो, सी नंबर टेंट और डी नंबर सराय। बताइए सही आंसर इसका क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर ए नंबर आ जाएगा, लेखा। नेक्स्ट प्रश्न है, पहाड़, आपको पहाड़ पर एक टेंट में 2 दिन अकेले रहना हो तो आप अपने साथ लेकर जाएंगे। प्रश्न क्या है, आपको पहाड़ पर एक टेंट में 2 दिन अकेले रहना हो तो आपको आप अपने साथ लेकर जाएंगे। ए नंबर चादर, ठंड के कपड़े, डंडा। बी नंबर बैग, बिस्तर, बिस्किट। सी नंबर पतली दरी, सूती कपड़े, रोटी, सब्जी। और डी नंबर पिग बैग, गर्म कपड़े, सूखा खाना। तो बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर डी नंबर हो जाएगा, पिग बैग, गर्म कपड़े और सूखा खाना लेकर जाएंगे। नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर 204, भूकंप या अन्य आपदा के समय कुत्ते की मदद क्यों लेते हैं? प्रश्न क्या है आपका, भूकंप या अन्य आपदा के समय कुत्ते की मदद क्यों लेते हैं? ए नंबर उसके सूंघने की क्षमता के कारण, बी नंबर उसके देखने की शक्ति के कारण, सी नंबर उसके सुनने की शक्ति के कारण और डी नंबर उसकी वफादारी के कारण। तो ये चारों ऑप्शन में सही आंसर क्या होगा आप बता सकते हैं। इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर, उसके सुनने की शक्ति के कारण। भूकंप या अन्य आपदा के समय कुत्ते की मदद क्यों लेते हैं? तो इसका सी नंबर का आंसर सही हो जाएगा, उसके सुनने की शक्ति के कारण। नेक्स्ट प्रश्न है, मिजोरम में कितने प्रतिशत लोग जंगलों से जुड़े हैं? प्रश्न क्या है आपका, प्रश्न नंबर 205। प्रश्न कह रहा है मिजोरम में कितने प्रतिशत लोग जंगलों से जुड़े हैं? बताइए सही आंसर क्या होगा। ए नंबर 25%, बी नंबर 40% और सी नंबर 50%, डी नंबर 75%। तो इसका सही आंसर आ जाएगा डी नंबर 75%। मिजोरम में 75% लोग जंगलों से जुड़े हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, सूर्यमणि किस आंदोलन से संबंधित थे? सूर्यमणि किस आंदोलन से संबंधित है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हैं। ए नंबर झारखंड जंगल बचाओ आंदोलन, बी नंबर चिपको आंदोलन, सी नंबर सी नंबर क्या है नर्मदा बचाओ आंदोलन और डी नंबर उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ए नंबर झारखंड जंगल बचाओ आंदोलन से संबंधित है। कौन? सूर्यमणि। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं इसके बाद प्रश्न नंबर एक दो सौ सात, बाहर का तापमान ठंडा होने पर मुंह से निकलने वाली हवा होगी। यदि बाहर का तापमान ठंडा है उस शर्त पर मुंह से निकलने वाली हवा होगी। ए नंबर बाहर से तापमान से ठंडी, बाहर के तापमान से गर्म, बाहर के तापमान से बराबर और डी नंबर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ये चारों ऑप्शन दिए, चारों ऑप्शन में से आपको सही आंसर बताना है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बी नंबर बाहर के तापमान से गर्म। बाहर का तापमान ठंडा होने पर मुंह से निकलने वाली हवा होगी, कैसी होगी? बाहर के तापमान से गर्म होगी। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, जल वाष्प पानी की बूंदों में बदल जाती है। जल वाष्प पानी की बूंदों में बदल जाती है। ये चारों ऑप्शन में से आपको सही आंसर बताना है। ए नंबर चिकनी सतह मिलने पर, बी नंबर खुरदरी जगह मिलने पर, सी नंबर गर्म जगह मिलने पर और डी नंबर ठंडी जगह मिलने पर। तो इसका सही आंसर आ जाएगा डी नंबर ठंडी जगह मिलने पर जल वाष्प पानी की बूंदों में बदल जाएगी। नेक्स्ट प्रश्न है, घरों में वेंटिलेशन जालियाँ ऊपर लगा लगाए जाते हैं। प्रश्न क्या है? घरों में वेंटिलेशन ऊपर लगाए जाते हैं। ए नंबर घर को सुंदर बनाने के लिए, बी नंबर ठंडी हवा को बाहर निकालने के लिए, सी नंबर गर्म हवा को निकालने के लिए और डी नंबर घर में पक्षियों को अंदर आने के लिए। तो इसका सही आंसर क्या होगा? देखिए घरों में क्या होता है, वेंटिलेशन लगाते हैं हम, क्यों लगाते हैं? जो घर के अंदर जो गर्म हवा होती है उसको बाहर निकालने के लिए। तो इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर गर्म हवा को निकालने के लिए। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, कुडुक कुडुक भाषा में जंगल को कहते हैं। कुडुक भाषा में जंगल को कहते हैं। ए नंबर वन, बी नंबर अभ्यारण्य, सी नंबर तोड़ांग और डी नंबर तुरंग। बताइए क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर तुरांग। कुडुक भाषा में जंगल को तुरांग कहते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर 211, एक फसल काटने के बाद जमीन को कुछ साल आराम देते हैं, वह खेती है। प्रश्न क्या है? एक फसल हमने काट ली है, एक फसल काटने के बाद जमीन को कुछ कुछ समय या कुछ साल आराम देते हैं, वह खेती है। ए नंबर मिश्रित खेती, बी नंबर झूम खेती, सी नंबर यांत्रिक खेती और डी नंबर विशिष्ट खेती। तो बताइए इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर झूम खेती। नेक्स्ट प्रश्न है, पोलियो से बचाव के लिए कौन सा स्लोगन है? देखिए यहाँ प्रश्न क्या है आपका, पोलियो से बचाव के लिए कौन सा स्लोगन है? ए नंबर जिंदगी भर का इलाज, बी नंबर दो बूंद जिंदगी की, सी नंबर जिंदगी के बाद भी और डी नंबर दोबारा जिंदगी ना मिलेगी। बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर है बी नंबर बूंद दो बूंद जिंदगी की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मेंडल ने बगीचे में किन पौधों पर प्रयोग किए? प्रश्न है आपका 213, इसमें क्या कह रहा है, मेंडल ने बगीचे में किन पौधों पर प्रयोग किए? ए नंबर चने के, बी नंबर मटर के, सी नंबर सोयाबीन के और डी नंबर गेहूं के। तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका बी नंबर मटर के पौधे पर प्रयोग किया था किसने? मेंडल ने। नेक्स्ट प्रश्न, कर्ज वसूलने का कार्य करता है।
ए नंबर मुकदम, बी नंबर खरीदार, सी नंबर किराएदार और डी नंबर रिश्तेदार। कर्ज वसूल करने का कार्य करता है कौन करता है? आपको इसका सही आंसर बताना है, तो ए नंबर आएगा मुकादम। क्या आएगा? मुकादम। ये क्या करते हैं? कर्ज वसूल करने का कार्य करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, रोजगार की तलाश में कुछ परिवार अपना घर छोड़ दूसरी जगह चले जाते हैं, उसे कहते हैं। ए नंबर निवास, बी नंबर पलायन, सी नंबर भ्रमण और डी नंबर आवास। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर पलायन। रोजगार की तलाश में कुछ परिवार अपना घर छोड़ दूसरी जगह चले जाते हैं, उसे क्या कहते हैं? उसे पलायन कहते हैं। तो इसका बी नंबर का आंसर सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न, धनु का परिवार शक्कर के कारखाने के पास खेत में रहता था। प्रश्न क्या है? धनु का परिवार शक्कर के कारखाने के पास खेत में रहता था। ए नंबर मिट्टी से बने मकान में, गन्ने के सूखे पत्ते और रस से निकले गन्नों की झोपड़ी में, सी नंबर सीमेंट से बने मकान में, डी नंबर लकड़ी से बने मकान में। बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर गन्ने के सूखे पत्ते और रस से निकले गन्नों की झोपड़ी में। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, मध्य प्रदेश में सबसे अधिक कौन सी फसल होती है? आपका प्रश्न नंबर दो सौ सत्रह क्या कह रहा है? मध्य प्रदेश में सबसे अधिक कौन सी फसल होती है? ए नंबर गेहूं बाजरा, बी नंबर गेहूं सोयाबीन, सी नंबर मक्का सरसों और डी नंबर धान चना। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर गेहूं सोयाबीन। मध्य प्रदेश में सबसे अधिक कौन सी फसल होती है? तो गेहूं सोयाबीन। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर दो सौ अठारह, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। प्रश्न क्या है आपका? कान्हा राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। A number Umaria, B number Pachmarhi, C number Shivpuri और डी नंबर मंडला। तो इसका सही आंसर आ जाएगा डी नंबर मंडला में क्या है? कान्हा राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर दो सौ उन्नीस है, खालिस्तान खनिज से पेंसिल की लीड एवं स्लेट बनती है। ये आपको ये जो खालिस्तान दिया है, इस खालिस्तान में कौन सा खनिज है से पेंसिल की लीड और स्लेट बनती है? A number graphite, B number लोहा, सी नंबर बॉक्साइट और डी नंबर मैंगनीज। तो बताइए किसकी कौन सा खनिज ऐसा है जिससे पेंसिल और पेंसिल की लीड और स्लेट बनती है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ए नंबर ग्रेफाइट। नेक्स्ट प्रश्न है, सोनू ने चींटियों की कतार के बीच में पेंसिल रखकर उनका रास्ता रोका, जो कुछ रोका तो कुछ चींटियां अपनी कतार से अलग चलने लगती है, क्योंकि चार ऑप्शन दिए, चार ऑप्शन में से आपको सही आंसर बताना है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ए नंबर क्या कह रहा है? वे रास्ता भटक जाती हैं, बी नंबर वे घबरा जाती हैं, सी नंबर उन्हें अपनी साथी चींटियों की गंध नहीं आती और डी नंबर ये अपने साथियों को ढूंढती हैं। तो इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर, उन्हें अपनी साथी चींटियों की गंध नहीं मिलती, इसलिए वे कतार से हट जाती हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, कुछ पक्षियों की दृष्टि इतनी तेज होती है कि ये हमसे चार गुना अधिक दूरी से वस्तु को देख पाते हैं, ऐसे पक्षियों का समूह कौन सा है? प्रश्न है आपका, कुछ पक्षियों की दृष्टि हमसे क्या होती है? तेज होती है, ये हमसे चार गुना अधिक दूरी से वस्तु को देख पाते हैं, ऐसे पक्षियों का समूह है। तो ये चार ऑप्शन में से आपको बताना है कि ऐसे पक्षियों का समूह क्या है। ए नंबर मोर मुर्गा चील, बी नंबर गीत कौवा तोता, सी नंबर चील बाज गीत और डी नंबर मोर बाज कौवा।
तो बताइए यहाँ से सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर, चील, बाज और गिद्ध। ये ऐसे पक्षी हैं जिनकी दृष्टि तेज होती है और ये हमसे चार गुना अधिक दूरी की वस्तु को देख पाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, रात में जागने वाले जानवर जैसे उल्लू, चमगादड़ आदि को सभी वस्तुओं का रंग दिखाई देता है। रात में जागने वाले जानवरों जैसे उल्लू, चमगादड़ आदि को सभी वस्तुओं का रंग दिखाई देता है। ए नंबर लाल और सफ़ेद रंग, बी नंबर सफ़ेद और काला रंग, सी नंबर लाल और काला रंग और डी नंबर हरा और पीला रंग। तो ये चारों ऑप्शन में से आपको सही आंसर बताना है कि सही आंसर क्या होगा। रात में जागने वाले जानवर जैसे कौन से, उल्लू और चमगादड़ आदि को सभी वस्तुओं का रंग कैसा दिखाई देता है? तो बताइए इसका सही आंसर। तो इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर सफ़ेद और काला। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, अपने शरीर से उत्पन्न बिजली तरंगों के द्वारा खतरे की चेतावनी देकर अपने साथियों को कौन सा जीव सतर्क करता है? प्रश्न क्या है आपका? अपने शरीर से उत्पन्न बिजली तरंगों के द्वारा खतरे की चेतावनी देकर अपने साथियों को कौन सा जीव सतर्क करता है? ए नंबर कुत्ता, बी नंबर मछली, सी नंबर बंदर और डी नंबर पक्षी। तो इसका सही आंसर क्या होगा सोचो आप यहाँ से। इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर मछली। मछली क्या है? अपने शरीर से उत्पन्न बिजली तरंगों के द्वारा खतरे की चेतावनी देकर अपने साथियों को क्या करती है? सतर्क करती है। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, रात के समय बाघ अपने शिकार की स्थिति का पता करने के लिए अपने शरीर के किस अंग की सहायता लेता है? प्रश्न क्या है? रात के समय बाघ अपने शिकार की स्थिति का पता करने के लिए अपने शरीर के किस अंग की सहायता लेता है? ये आपके पास चार ऑप्शन दिए हैं, चार ऑप्शन में सही आंसर आपको बताना है। ए नंबर है कान, बी नंबर नाक, सी नंबर मूछे और डी नंबर आंखें। तो बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर मूछे। नेक्स्ट प्रश्न है, यदि किसी मकान या दुकान में आग लग जाती है तो आप इसकी सूचना सबसे पहले किसे देंगे? प्रश्न है, यदि आपके गांव में या आपके पड़ोस में मकान या दुकान में आग लग जाती है तो इसकी सूचना सबसे पहले किस किसे देंगे आप? ए नंबर पुलिस को, बी नंबर दमकल केंद्र को, सी नंबर एम्बुलेंस को और डी नंबर स्वास्थ्य विभाग को। तो बताइए इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर दमकल केंद्र को। किसे सूचना देंगे हम? दमकल केंद्र को सूचना देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सर्दियों के दिनों में सामान्यतः हमें घरों में छिपकलियां दिखाई नहीं देती क्योंकि क्या होता है? सर्दियाँ ठंड के समय या ठंड के दिनों में सामान्यतः हमें अपने घरों में छिपकलियाँ दिखाई नहीं देती। क्यों नहीं दिखाई देती बताइए चारों ऑप्शन में से। उन्हें भोजन नहीं मिल पाता, ए नंबर, बी नंबर थक कर बैठ जाती हैं, सी नंबर वे शीत निंद्रा में चली जाती हैं और डी नंबर घर के बाहर घूमने निकल जाती हैं। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर सी नंबर वे शीत निंद्रा में चली जाती हैं। तो इसका सी नंबर का आंसर सही है। नेक्स्ट अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर दो सौ सत्ताईस है, आपने देखा होगा कि हाथी के कान बहुत बड़े बड़े होते हैं। हाथी अपने कानों को बार बार हिलाता है, वह ऐसा क्यों करता है? प्रश्न है, हाथी के कान बहुत बड़े बड़े होते हैं, हाथी अपने कानों को बार बार हिलाता है, वह ऐसा क्यों करता है? ये चारों ऑप्शन में से आपको सही आंसर बताना है। ए नंबर, ऐसा करके वह अपने विशालकाय शरीर की गर्मी को कानों के द्वारा बाहर निकालता है तथा शरीर का रक्त संचार भी नियंत्रित करता है। बी नंबर, ऐसा करके वह मक्खियां भगाता है। सी नंबर, ऐसा करके वह छोटे जीवों को डराता है। डी नंबर, कानों को बार बार हिलाना उसकी आदत होती है। तो इसमें इसका सही आंसर आ जाएगा ए नंबर, ऐसा करके वह अपने विशालकाय शरीर की गर्मी को कानों के द्वारा बाहर निकालता है तथा शरीर का रक्त संचार भी नियंत्रित करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, केचुए को किसान का परम मित्र कहा जाता है क्योंकि, यहाँ चार ऑप्शन दिए, चार ऑप्शन में सही आंसर बताना है। वह पक्षियों का भोजन करते हैं, वह बी नंबर वह मिट्टी की उर्वरता को बढ़ाते हैं, सी नंबर वह दूसरे कीड़ों को मिट्टी के अंदर दबा देते हैं और डी नंबर वह चुपचाप सोते रहते हैं। बताइए प्रश्न नंबर 228 का सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा वह मिट्टी की उर्वरता को बढ़ाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यदि आपको चित्र में दिया गया वाद्य यंत्र, ये चित्र है, ये वाद्य यंत्र दिया है, बनाने को दिया जाए तो आप निम्न में से किस सामग्री का उपयोग करेंगे? देखिए यहाँ पे चार आपको सामग्री दी है, ए बी सी डी। इसमें से आपको ये बताना है कि इस वाद्य यंत्र बनाने के लिए आप यहाँ से किसका उपयोग करेंगे। ए नंबर बॉस, बी नंबर सूखा कद्दू, सी नंबर सूखी लौकी और डी नंबर प्लास्टिक पाइप। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर सूखी लौकी। नेक्स्ट प्रश्न है, राजू के खेत में सांप को देखकर वहां खड़े लोग उसे मारने का प्रयास करने लगे तो राजू ने उन्हें सांप को मारने से रोका और कहा कि सांप किसान का मित्र होता है, क्योंकि, क्यों कहा ऐसा? इसके चार ऑप्शन नीचे दिए हैं, इन चार ऑप्शन में सही आंसर आपको बताना है। ए नंबर वह किसानों का मनोरंजन करता है, बी नंबर वह फसल को हानि पहुंचाने वाले चूहों को खाता है, सी नंबर वह मिट्टी को उपजाऊ बनाता है, डी नंबर वह किसान को काटता नहीं है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका बी नंबर, वह फसल को हानि से हानि पहुंचाने से चूहों को खाता है। वह फसल को हानि पहुंचाने वाले जो चूहे होते हैं उन्हें क्या करता है, खाता है, इसलिए सांप को किसानों का मित्र कहा गया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यदि किसी को सांप काट लेता है तो डॉक्टर के आने से पहले प्राथमिक उपचार के लिए क्या उपाय करें? हम देखिए प्रश्न बहुत ही अच्छा प्रश्न है। यदि किसी को सांप काट लेता है तो डॉक्टर के आने से पहले प्राथमिक उपचार के लिए आप क्या उपाय करेंगे? यहाँ चार ऑप्शन दिए हैं, ये चारों ऑप्शन में से आपको सही आंसर बताना है। ए नंबर तांत्रिक के पास ले जाएंगे, बी नंबर डॉक्टर का इंतजार करेंगे, सी नंबर काटने वाली जगह पर ऊपर नीचे कपड़े को कसकर बांधेंगे और डी नंबर काटने की जगह पर कोई दवाई लगा देंगे। तो उसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर, काटने वाली जगह के ऊपर नीचे कपड़े को कसकर बांध देंगे। ये क्या कहलाएगा? प्राथमिक उपचार। उसके बाद हम क्या करेंगे, उसे डॉक्टर के पास लेके जाएंगे। नेक्स्ट अगला प्रश्न, मीना जैम लगी ब्रेड को डिब्बे से बाहर निकालना भूल गई। मीना जैम क्या हुई, लगी ब्रेड को डिब्बे से बाहर निकालने से भूल गई थी। एक सप्ताह बाद जब उसने डिब्बा खोला तो देखा कि, चार ऑप्शन दिए, चार ऑप्शन में से आपको सही आंसर बताना है। क्या देखा उसने? ब्रेड सूख गई थी, A number, B number bread पर शैवाल लग गई थी, सी नंबर ब्रेड पर बैक्टीरिया लग गए थे और डी नंबर ब्रेड पर फफूंद लग गई थी। तो इसका सही आंसर आ जाएगा डी नंबर, ब्रेड पर फफूंद लग गई थी। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, ऊंचे पहाड़ों पर चढ़ते समय पर्वतारोहणी, ऊंचे पहाड़ों पर चढ़ते समय पर्वतारोही अपने साथ ऑक्सीजन सिलेंडर लेकर जाते हैं क्योंकि, क्यों लेकर जाते हैं? यहाँ चार ऑप्शन में से आपको सही आंसर बताना है कि पर्वतारोहणी पहाड़ों पर जब चढ़ते हैं तो ऑक्सीजन सिलेंडर लेकर क्यों जाते हैं? ए नंबर पहाड़ों पर खाना बनाने के लिए, बी नंबर पहाड़ों पर चढ़ते समय सांस लेने के लिए, सी नंबर पहाड़ों पर आग जलाने के लिए, डी नंबर गुब्बारों में हवा भरने के लिए। बताइए सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर, पहाड़ों पर चढ़ते समय सांस लेने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रोशनी ने बहुत बहुत ही जतन से आम का अचार डाला। रोशनी ने बहुत ही जतन से आम का अचार डाला। उसने आम के छोटे छोटे टुकड़ों को मसाला लगाकर बर्तन में भरकर रख दिया, लेकिन अचार खराब हो गया क्योंकि, देखिए एक रोशनी एक नाम की लड़की थी, उसने बहुत जतन से आम का अचार बनाया। उसने आम के छोटे छोटे टुकड़ों को मसाला लगाकर बर्तन में भरकर रख दिया, लेकिन अचार खराब हो गया। क्यों हुआ खराब? यहाँ चार ऑप्शन दिए, चार ऑप्शन में सही आंसर आपको बताना है। ए नंबर, अचार में नमक की मात्रा अधिक थी। बी नंबर, अचार गीले हाथ या चम्मच से निकाला गया था। सी नंबर, बर्तन धातु से बना था। और डी नंबर, अचार का बर्तन प्लास्टिक का नहीं बना था। बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? ए नंबर क्या कह रहा है, अचार में नमक की मात्रा अधिक थी, नहीं ये हो नहीं सकता। नेक्स्ट, अचार गीले हाथ या चम्मच से निकाला गया था, तो इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर, अचार गीले हाथ या चम्मच से निकाला गया था, इसलिए क्या हो गया, वह खराब हो गया। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा पौधा जल के द्वारा अपने बीजों का प्रकरण करता है? ए नंबर आक, बी नंबर नारियल, सी नंबर आम, डी नंबर कपास। बताइए सही आंसर। तो इसका सही आंसर क्या होगा? प्रश्न था इनमें से कौन सा, यानी कि चार ऑप्शन दिए, चार ऑप्शन में से आपको बताना है कि कौन सा पौधा जल के द्वारा अपने बीजों का प्रकरण करता है, तो इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर नारियल। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, कुछ पौधों के बीज पतले और रुएदार होते हैं, ये बीज हवा के द्वारा फैलाए जाते हैं। इस प्रकार के बीज निम्नलिखित में से किसके होते हैं? ए नंबर अमरूद, बी नंबर कपास, सी नंबर टमाटर और डी नंबर कमल। तो इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर कपास के बीज होते हैं। किसके बीज होते हैं? कपास के बीज होते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं, चित्र में घर की छत पर गिरता हुआ वर्षा का जल इकट्ठा किया जा रहा है। ये आपको चित्र दिख रहा है, इस चित्र में जो घर की छत पर गिरता हुआ वर्षा का जल इकट्ठा किया जा रहा है, किया जा रहा है, क्यों किया जा रहा है? ए नंबर तालाब में, बी नंबर कुएं में, सी नंबर बावड़ी में और डी नंबर टैंक में। देखिए यहाँ पे ये छत पर जो है, घर की छत पर गिरता हुआ जल को कहाँ इकट्ठा किया जा रहा है? ये कहाँ किया जा रहा है? आप तालाब में, कुएं में, बावड़ी में, टैंक में। बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर डी नंबर टैंक में। कहाँ जमा किया जा रहा है? टैंक में। नेक्स्ट प्रश्न है, जल ही हमारा जीवन है, जल ही हमारा जीवन है, अतः जल की बचत करने के लिए नहाते समय आप क्या उपयोग करेंगे? A number bath tub, B number pipe, C number फव्वारा और डी नंबर बाल्टी और मग। देखिए जल ही जीवन है, सभी को मालूम है। जल की बचत करने के लिए हम नहाते समय किसका उपयोग करेंगे? यहाँ से चार ऑप्शन में से आपको सही आंसर बताना है, तो इसमें से सही आंसर आ जाएगा बाल्टी और मग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पहाड़ी व ठंडे क्षेत्रों में बने घरों या मकानों की विशेषता होती है। जो पहाड़ी व ठंडे क्षेत्र होते हैं उनमें बने जो घरों या मकानों की विशेषता होती है। ए नंबर घरों में अधिक खिड़कियां होती हैं, बी नंबर घरों से अधिक दरवाजे होते हैं, सी नंबर घरों की मोटी मोटी दीवारें होना और डी नंबर घर, घरों में बड़े बड़े टाइल्स होना। तो क्या विशेषता है यहाँ चार आपको चारों ऑप्शन में सही आंसर बताना, तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी नंबर, घरों की मोटी मोटी दीवारें होना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पहाड़ी व ठंडे क्षेत्रों जैसे लेह, लद्दाख आदि में पाए जाने वाले जानवरों के शरीर की बनावट इस प्रकार होती है कि जिससे वे अत्यधिक ठंड में भी जीवित रह सके। चार ऑप्शन दिए, चार ऑप्शन में सही आंसर बताना। ए नंबर गर्दन गर्दन का लंबा होना, बी नंबर पैरों का गद्देदार होना, सी नंबर शरीर पर घने व लंबे बाल होना, डी नंबर विशालकाय भारी शरीर होना। तो इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर, शरीर पर घने व लंबे बाल होना। नेक्स्ट प्रश्न है, इनमें से किस कार्य को डॉक्टर नहीं करते हैं? प्रश्न कहा है कि इनमें से किस कार्य को डॉक्टर नहीं करते हैं। यहाँ चार ऑप्शन दिए, चारों ऑप्शन में से आपको बताना है कि डॉक्टर कौन सा कार्य नहीं करते। ए नंबर रोगियों की ए नंबर रोगियों की जांच करना, बी नंबर रोगियों का उपचार करना, सी नंबर रोगियों की स्थिति की निगरानी करना, डी नंबर रोगियों का आधार कार्ड बनाना। तो यहाँ पे इसका सही आंसर आ जाएगा डी नंबर, रोगी का आधार कार्ड बनाना। यह कार्य कौन नहीं करते? डॉक्टर नहीं करते। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, सेठ कन्नूलाल के घर चोरी हो गई। सेठ कन्नूलाल के घर चोरी हो गई है, इसकी एफआईआर दर्ज कराने के लिए सेठ जी को किसके पास जाना चाहिए? चार ऑप्शन दिए हैं, ए नंबर अदालत में, बी नंबर पुलिस थाना, सी नंबर वकील और डी नंबर सरपंच। तो बताइए किसके पास जाना चाहिए? एफआईआर दर्ज कहाँ होती है? पुलिस थाने में। तो इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर पुलिस थाना। चित्र देखकर बताइए कि गांव में रहने वाले लोग सबसे अधिक कौन सा कार्य करते हैं। ये चित्र दिख रहा है आपको, यहाँ पे चित्र में ये ग्राफ बना हुआ है, इस ग्राफ के आधार पर आपको बताना है कि गांव में रहने वाले लोग सबसे अधिक कौन सा कार्य करते हैं। ए नंबर मजदूरी, बी नंबर पशुपालन, मछली पकड़ना, खेती करना। तो यहाँ चार ऑप्शन दिए, पहला दिया मछली पकड़ना, ए नंबर, बी नंबर खेती करना, सी नंबर पशुपालन और डी नंबर मजदूरी। तो ये ग्राफ के आधार पर देखिए ये क्षेत्र सबसे अधिक दिखाई दे रहा है खेती करना, तो इसका बी नंबर का आंसर सही होगा, खेती करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वे लोग जो जंगलों में रहते हैं, जंगल से प्राप्त उत्पादों पर निर्भर होते हैं, उनके जीवन यापन के लिए उपयुक्त लघु उद्योग होगा। ए नंबर मशीनें बनाना, बी नंबर कंप्यूटर बनाना, सी नंबर टोकरी बनाना और डी नंबर इमारतें बनाना। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर टोकरी बनाना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फसल कटने के बाद अनाज का सुरक्षित भंडारण आवश्यक होता है। यदि आप किसान होते तो अनाज को कीड़ों से बचाकर लंबे समय तक रखने के लिए इनमें से किसका प्रयोग करते? गुलाब की पत्तियों का ए नंबर, बी नंबर आम की पत्तियों का, सी नंबर घास का और डी नंबर नीम की पत्तियों का। तो इसका सही आंसर आ जाएगा डी नंबर नीम की पत्तियों का। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, तीन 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 जमीन का अर्थ ऐसी जमीन से है जिस पर ए नंबर तीन तीन रखे जा सके, बी नंबर तीन तीन बीज बोए जा सके, सी नंबर तीन तीन लगाए जा सके और डी नंबर तीन तीन पर जमीन रखी जा सके। बताइए सही आंसर क्या होगा आपका? इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर तीन तीन बीज बोए जा सके। नेक्स्ट प्रश्न है, यदि सारे जंगल नष्ट हो जाएं तो आपके विचार में पर्यावरण पर क्या प्रभाव पड़ेगा?
प्रश्न क्या है आपका? सारे जंगल नष्ट हो जाएं तो आपके विचार में पर्यावरण पर क्या प्रभाव पड़ेगा? ए नंबर पर्यावरण पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, बी नंबर पर्यावरण का संतुलन बिगड़ जाएगा, सी नंबर वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ जाएगी और डी नंबर पर्यावरण अच्छा हो जाएगा। तो बताइए इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर पर्यावरण का संतुलन बिगड़ जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 248। मोहन एक किसान है, उसके खेत में लगी बाजरे की फसल पककर तैयार हो गई है। बाजरे की बाली से दाना अलग करने के लिए मोहन इसमें से किसका उपयोग करेगा? ए नंबर सिलबट्टा, बी नंबर ओखली मूसल, सी नंबर सूपा पत्थर और डी नंबर मटकी गिलास। बताइए सही आंसर क्या होगा इसका, किसका उपयोग करेगा? बी नंबर ओखली मूसल। किसका उपयोग करेगा वह? ओखली और मूसल का। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर दो सौ उनचास, हमारे अच्छे स्वास्थ्य और आवास के लिए कौन सा स्थान उपयुक्त है? ए नंबर जहां आसपास कारखाने होते हैं, बी नंबर जहां आसपास पेड़ होते हैं, सी नंबर जहां आसपास अधिक गाड़ियां रहती हैं और डी नंबर जहां आसपास बाजार होते हैं। तो इसका प्रश्न क्या था? हमारे अच्छे स्वास्थ्य और आवास के लिए कौन सा कथन या कौन सा स्थान उपयुक्त है? तो बताइए यहाँ सही आंसर क्या होगा, सोचिए। तो इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर, आस जहाँ आसपास पेड़ होते हैं, जहाँ आसपास पेड़ है तो हमारा स्वास्थ्य अच्छा होगा, इसलिए हमको आवास के लिए वह स्थान उपयुक्त होगा। नेक्स्ट और अंतिम प्रश्न है इस वीडियो का, प्रश्न नंबर 250। आपको हमने यहाँ स्टार्ट 201 से स्टार्ट किए थे तो 250 तक, और यह हमारे जो चैनल ideal Dev Classes का ओलंपियाड विषय विज्ञान का भाग पाँच है। हम पार्ट वाइज यानी भाग वाइज यानी एक भाग में पचास पचास प्रश्न लेके आए हैं, तो इसलिए ये आपका पांचवा भाग कहलाएगा। और पांचवें भाग का अंतिम प्रश्न है, बर्फीले पहाड़ों पर चढ़ते समय पर्वतारोहणी को विटामिन सी और आयरन की गोलियों के साथ गर्मा गर्म चॉकलेट वाला दूध नाश्ते में दिया जाता है। प्रश्न क्या है आपका? प्रश्न यह है कि बर्फीले पहाड़ों पर चढ़ते समय पर्वतारोहणी को विटामिन सी और आयरन की गोलियों के साथ गर्मा गर्म चॉकलेट वाला दूध नाश्ते में दिया जाता है, क्यों दिया जाता है? ए नंबर अधिक अधिक तापमान के लिए, बी नंबर घबराहट से बचने के लिए, सी नंबर ठंड से बचाव स्फूर्ति और शक्ति के लिए और डी नंबर गर्मी से बचाव और ताकत के लिए। तो बताइए इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका सी नंबर ठंड से बचाव स्फूर्ति और शक्ति के लिए। इस प्रकार बच्चों आपका यहाँ पर प्रश्न क्रमांक 250 कंप्लीट हुआ और यह विज्ञान विषय ओलंपियाड का विषय विज्ञान का भाग पाँच कंप्लीट होता है। यदि आपको हमारे द्वारा जो विज्ञान का भाग पाँच के महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्न बताए गए ये अच्छे लगे हों तो आप हमारे channel ideal Dev classes subscribe कीजिए, लाइक कीजिए एवं अन्य ग्रुप में शेयर जरूर कीजिए।